हार्ट अटैक का खत्रा कम उम्र के लोगों में भी बढ़ता जा रहा है। पिछले कुछ वर्षों में ऐसे मामले तेजी से बढ़ते हुए देखे गए हैं। यहां निश्चित ही गंभीर संकेत हैं, हार्ट डिसीज लाइफस्टाइल से जुड़ा रोग है। खराब लाइफस्टाइल होने पर इस रोग के अधिक होने की संभावना होती है। हाइपरटेंशन, डाइबिटीज जैसी बीमारी से यदि आप जूज रहे हैं। तब भी हार्ट प्रॉबलम होने का खत्रा अधिक है। पिछले दो साल में हार्ट अटैक से कई सेलिब्रिटीज की मौत ने इस बीमारी ने अटेंशन अपनी ओर खीचा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किस वक्त हार्ट अटैक होने का खत्रा अधिक होता है। और क्यों माना जाता है कि सुबह के समय हार्ट अटैक अधिक आते हैं। आईए आज हम आपको बताते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले and प्लीज प्रेस दा बेल आइकॉन। स्पेन के विशेशग्यों ने भी इसको लेकर रिसर्च की थी। रिसर्च में सामने आया कि सुबह 3-4 बजे और उसके बाद होने वाले हार्ट अटैक अन्य समय की अपेक्षा अधिक खतरनाक होते हैं। यहां हार्ट अटैक इतना सीवियर होता है कि व्यक्ति के बचने की संभावना बहुत कम रहती है। इसके पीछे वज़ा बताई गई कि सुबह 3-4 बजे और उसके बाद के कुछ घंटों में देड मसल सेल दिन की तुलना में 20% अधिक होते हैं। हार्ट पूरी बॉड़ी को बलड सप्लाई रता है। इसके अलावा डेड सेल्स का हटाने का काम भी करना होता है। इसी कारण हार्ट पर बहुत अधिक दबाव काम करने का पड़ जाता है। एक और विशेश बात। आराम होने की अवस्था होने के चलते बलड वेसल्स थोड़ी सिकुड़ी हुई होती है। बलड के जो ठकके बलड सप्लाई बाधित होने पर हार्ट अटैक आ जाते हैं। ग्रिगम एंड वोमेंस हॉस्पिटल के सीनियर डॉक्टर फेरंग एजेल शीर सरकेडियन सिस्टम की भूमी का और हेल्थ पर उसके इफेक्ट को लेकर रिसर्च कर रही है। सरकेड इयन सिस्टम दिन भर जागने इमोशन को नियंतरित करने के लिए जिम्मेदार होता है। क्लॉट खत्म नहीं कर पाता और हार्ट अटैक आ जाता है। सुबह के समय हार्ट अटैक आने को लेकर लगाता रिसर्च भी चल रही है। रिसर्च में सामने आया है कि सुबह के समय सरकेडियन सिस्टम पाई एक सेल्स धिक रिलीज करता है। ब्लड में जो थक्के बनते हैं। यहाँ सेल्स इन थक्कों को बढ़ाने का काम करता है। किसी वज़ा से हार्ट अटैक आते हैं। इस दीमारी से बचाव के लिए एहतियाद बरतना जरूरी है। तो तुरंद डॉक्टर को दिखाएं।